मैं सक्वेंदर सेंग, गवर्मंट इटी बरनाड़ा, फिट इस्ट्रक्टर, आज इस ओडेकॉड, सेकंड समेस्टर दा, स्टार्टिंग में चीजो अपने क्याप्टर शुरू हन्दा, ड्रिलिंग एंड ड्रिलिंग मशीन्ज लेके हाजर हो यहां, ड्रिलिंग एंड ड्रिलिंग मशीन्ज शुरू करतों पहला, मैं तो आनू एक बार, जो ड्रिल बेट दा नमली केचर होंदा है, ओदे बारे दास्ता, क्योंके बार बार यहोई का लवनिया, हैलेक सेंगल की होंदा, भी करना हूँ, अज जो मेरा अज दा चैप्टर है, वो हैगा ड्रिलिंग नमनिकेचर, सब तो पहला आप आज स्टार्ट कर देया, पार्ट्स आफ ड्रिल बेट, एक ड्रिल बेट दे तिन पार्ट्स होंदे ने, शैंक, बॉड़ी अथे पॉइंट, जीड़ा पार्ट मैं पार्ट्स होने इते देख रहागा, वो यह शैंक, शैंक दो परकार्दी हम देया, टेपर शैंक ते स्ट्रेट शैंक, जीड़ा एते शैंक शोख हो रहा, वो बिल्कल स्ट्रेट आगा, तुसी देख रहे हो, यह दोने डिया लाइन्स देने होगा, एक दूसरे दे पैरलर टेपर शैंक दे विच की होगा, ए लाइन्स सोडियां टेड़े जानगे, इंकलाइन्ड होणगी, उन्हों आपा टेपर शैंक आदेने, जीड़ा ए शैंक होंदा, एहे ड्रेल चाक, स्टेट शैंक यह ड्रेला, उस इद्धा ड्रेल चाक दे विच फड़ा जानदा, तेया साइज छोटा होगे, ता आपने कोड़ स्लीवज होंदिया ने, अलागलाग साइज दिया, पहला टेपर शैंक ड्रेल नूँ स्लीव दे विच पॉने या, फेरो स्लीव नूँ अपां ड्रिलिंग मशीन दे विच पॉने या, तेया रख्या जावे, स्टेट शैंक ड्रेल यह जड़ा हो ड्रेक्ट चक दे विच चाड़ा, ते जड़ा टेपर शैंक ड्रेल लाए, वो ड्रेक्ट चक नूँ अतार के मशीन दे विच फिट कीता जागा, नेक्स्ट पार्ट आ यह बॉड़ी, ए बड़ा पार्ट आ जो, उन्हों अपां कहने है, बॉड़ी, यह ड्र पोइंट, एक ड्रिल बीट दे, पार्ट ने हैंगे, यह अपास उन्हों दखाईने, शैंक, बॉड़ी, ते पोइंट, यह ड्रील जो नूँ दखा रहा है, यह स्ट्रेट शैंक ड्रिल ने, देखोई न सारे ने शैंक ने ड्रिल दे, वो बिलकू स्ट्रेट ने, ते लग- 5 mm, 8 mm, 10 mm, 12 mm, ठीक है जी, ते शैंक दे उपपर ही लिखिया होंदा, इस दा साई, किन्ना है, ते नाड उस दा मटेरियर लिखिया होंदा, HSS, जिमें High-Speed Steel, ये जड़े हैगने, वो टेपर शैंक ट्रेल लें, देखो, ये जड़े शैंका, वो बिल्कुल टेपर है, ये तो पुली केचर होंदा, वो बिल्कुल सेम होंदा, Stade Shank टे टेपर शैंक दा, उनना वच कोई फर्क नी होंदा, सिर्फ शैंक दा फर्क होंदा, एत्ते ये ये जड़े शैंक सो उननों, देख रहा हो हैगा, Taper Shank ट्रेल, ये सोननों, एक डिलिंग पर साइस्ता देखो, Stade Shank ट तो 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 यह हो आ, कम्पनेंट आ, जीदी मदद नाड आपानू, स्लीव दे विच्चों, जीड़ा हे टेपर शैंक ट्रिल्ला होनू, आपानू, काड सकते हैं ठीका, ए स्लीव नू फिर फर्द रगे आपानू, ड्रिलिंग मशीन दे विच्च, ड्रेक्ट फेट कीता हैं जीदी आपना चक फेट कीता होंदा, चक नो उतार के सिद्धा स्लीव नू ड्रेक्ट फेट का लाएं कई बार की होंदा है, ये टेपर शैंक ट्रिल वड्डे होंदे हैं, ता उननू स्लीव दी जरूरत भी नहीं पहनदी, ड्रेक्ट आपा मशीन दे विच्च, फेट कार सकते हैं एक बाद्डी दे एक पाठ्स ने हैं, जीडी हापा गल करें जेदा गल करें पार्ट्ोर विच्छ चार पाठ्स इंदें दे दाब, इहीं हाप आधी नूस्फ नी सेम होंदेने ड्रेल विच मैं दस हूंगा उन्हा विच कब रहना नहीं करिफ्यूज नहीं होना भी वैब कीया चीज लएज कीया ता सब तो पहला अपना जो गैल करिये द्रेल विचे बंक याइख टेंपर कीया है जो आएज बिल्कुँ देपर हो न सुसली आज हो येदा फंक्शन एही यहांदा बी ड्रेल लाते वर्कपीस दे वेच्च थोड़ा क्लीरस रहांदा गैप रहांदा मतलों ओस दू बाद आपपा गाल कारदे यां फिल्यूट्स दी ये जिडी ची शोव हो रही है तो नुए वाड़ी बला कलरदी ये फिल्यूट्स ने जिडे ट्वेस्ट रहांद पर कट्टे होयां फिल्यूट्स दा दोई काम होंदिया मेंली एक होंदा कटिंग फिल्यूट्स नूं कटिंग प्वाइंड तक लाके यांदा येड़ा cutting fluid है येड़ा आपा बारों पानी पा रहे हैं जाँ फिल्यूट पा रहे हैं वो फिल्यूट्स दूरू होंदा हुए है थे cutting point तक पहुंच यहांगा दूजा कम की हुंदा फिल्यूट्स दा येड़े chips ने येड़ा material आपां कट रहे हैं चेपस तोन मेंटिगे रमूव हो रहा है येड़े chips ने ओफिल्यूट्स दूरूरू होके बार निकल जाने ने उन्हानों आपां दो ही काम होंदे ये फिल्यूट्स दे तीसरा आयंदा हैलिक्स एंगल हैलिक्स एंगल की हुंदा एक फिल्यूट्स दा एंगल हुंदा है इस दी वैल्यू थारांतों 15 डिग्री तक को हुंदी है आम तारते इस दी वैल्यू एडिया हुं ती डिग्री हुंदी है इस दा कम चिप्स नूँ फिल्यूट्स द्वारा जाव विचों बाहर कड़नदा हुंदा है जे कर हैलिक्स एंगल ज्यादा होवे ता चिप्स ओक्षियां बाहर निकल दिया हन जिस कार्ण वाइवेशन भ बाहर निकल जादिया है तो आते हैलिक्स एंगल तो देख रहे हुं एक वाटिकल लाइन है जो द्रिल दे तूद जारी है बिल्कुल सेंटर लाइन लालो एक ड्रिल थी ते हैलिस एंगल की इप जिम्हे सबनें पहला है दसे या एक फिल्यूट दें होंदा हाथ वड़ा ब ल्यूट सेंटरं जो लाइन पास करती। एक ड्रेल दे सेंटरें जो लाइन पास करती। वर्टीकल लाइन जो दोनेर एंगल बन गया। ओकी बन गया होगा है जिफ्ख हैल इंगल। हैलिक्स दो प्रकारत्य हमादेने compromise लोः स्पेरल ते हाई स्पेरल। एते थेड़ा हेलिक्स ता एंगल वो बहुत ज्यादा काट्टा ठीक है तां करके यह इडी फ्लीटा वो बहुत लब्मी बन चुकी है लो स्पिर्यल ड्रिल इन्हें उनके ए हैगने हाई स्पिर्यल ड्रिल स्पिर्यल मतलब यह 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 वाडियां प्रोटीशन ने क्यांकि यह यसे अंगल काट्टा ता इसे करके एडीयं स्पिर्यल प्रें इन्हें थैवाज आति ने थे फ्लीट वी कैया देया और यह ईडीं है ज्छल वाज रेल हाज़ जोडीप होल तक कम करन वास्थ बरते हैं कि वह दूंकी अदुरल कारनी है यह यह ने belongs करके छोटी करनी मतर डूंगी नहीं करनी ता आपा slow spirul याने की cut hellix angle वाड़े drill weight दूस करोदे है, जेका hole डूंगी करनी है , ता आपाने यादा hellix angle वाड़े drill weight वाड़े बर्ते याइदे है slow spirul drill जाद तर stronger होंदेने ते हार्ड मिटीरियर वास्ते वर्ते यांदेने जिनना दा हैलिक्स एंगल काट होंदा वो स्ट्रोंगर होंदेने ते हार्ड मिटीरियर वास्ते वर्ते यांदेने जिनना दा एंगल ज्यादा होंदा हैलिक्स एंगल ज्यादा होंदा वो जातर रिजेट नहीं हंदे ते साट म्टेरियल वास्ते बरते हैं ने चाँ डूगियां होल करन वास्ते बरते हैं ने उस तो बाद गाल करी अपा लैंड दी देखो उस फ्लूट से उन्हें पहले ही दास चुके हैं जो ब्लैक बाडा पार्ट सी फ्लूट सी जो उपरला पार्ट रहे गया उन्हों आपा कहां देया लैंड ये पार्ट केड़ा शो हो रहे हैं जो बलीव पार्ट है हो कि ये लैंड लैंड की करदा सो नो एक स्टेंथ देन्दा डिल बेटन जिनना लैंड दा साई बड़ा होगा उन्ना जड़ी वजी स्टेंथ आगी डिल बेट दी हो जादा होगी टॉर्शन स्टेंथ इस तो बात आपा कहले करिए मार्जन दी ए वाड़ा पार्ट वी वाड़ा पार्ट जो हो हैगा मार्जन दा काम होंदा बी तांज रोड़ा ये वड़ो ड्रिल लाया वह लॉक ना होगे ड्रिल थोड़ा जुदर केड़ कर रहा है पिछ लॉक ना होगे ते दूसरा तुसी एक्ट्वल कटिंग डायमेटर जि मैं ते दिखा रहे हूं इस मार्जन तो इस मार्जन तक मिंड सकते हो एक्ट्वल कटिंग डायमेटर इस साइड तो नहीं महां साथी दुशागी दूसी डियमेटर इस साइड तो तुसी डियमेटर येगो वर्ने कले подход posición मैं साँ यू margin 2 यहांrd तर्णोवी हों देने single margin double margin efendim जा triple margin भी कहें देने depend करदर तोधिय करदोगे ड्रिलिंग दे उस तो बाद आपा गाल कारदें वैब दी उन्मा तोनों पहला वे कहा सी वैब दे कटिंग एज दुमें लागपाक सेम हो देने कन्फ्यूज नहीं होना एज चीज़ की एज वैब अगे थोड़ा जादा कलियर वीडियोज वेचे जादा कलियर होगा भी वैब करें अमकारदा ठीक है 밥 की हों दा एक ड्रेड कहें से बहुत जरूड़ी ऐलिमेंट हों export है एक बहुत जरूड़ी हिस्सा होंता है अगर वैबधी ठीकनिस काट हो दूप 얼ेगी तांवा कमझोर होएगा ड्रिल कमजोर होवेगा, जेकर ज्यादा होवेगी, तहां मतलों ड्रिल सोड़ा, रिजड है, ते मजबूत होवेगा, तेको, दो तरह दे वैब होंदिया, लाइट वैब, ते हाई वैब, लाइट वैब दे वैचकी एड़ी, चिन्ना ड्रिल लता सोड़ा डामेट्रा, सिर्फ ओधा 14-16% होंदिया, यह वैब थेकनस, यह वाड़ी, उद्धर क्लियर करदें, आगे फर्दर, नेस्त अगे ड्रिटल लेट वैच आओगा, उत्या पाखलीर करदें, वैब थेकनस की होंदिया, ठीक है, ते, पर येज़े ड्रिलल की होंगे रुड़े, विकस्ट होंगे, कमजौर होंगे, यह राइट वैब वाड़े होंगे, जेडे हैवी वाड़े होंगे, जिदे ले वन शो करें है यह वैब, देखो यह दुझा साई वड़ा हो गया, वैब थिकनस था, थिकनस वाद की जने की यह 25-25 सेंट होंदा, कटिंग डायमेटर दा, यहाँ कटिंग डायमेटर आ जनना भी ट्रेल दा, उधा 25-25 सेंट था वैब थिकनस होंदी है, इनना नुँ है वैव होंदी है, वैदरो बादी दुरी होंदी है, ते पैरली भी होंदी है, भी सेम रहंदी है, वैब तो वाद आपा अंगाल करिये, तोडे पॉइंट दी, हुंते आना देखो, यह जड़े हैगा, बल्यू कलर लगया, एक यह थोड़ा, कटिंग लिप, कटिंग लिप, योन क्या है लिप, कटिंग लिप हो गया, जिन्हों कटिंग लिप्स के जड़े है, एकचली कटिंग ओधीए वैब है तो लेक अथी तक जो वैबदाज शार्प पॉइंट बंगया एक एक पॉइंट बंगया देखो शार्प पॉइंट अनू छीज़ना के आंडी वैब सेघ्डाज फर्क है जो थेकन स आवल से मुटाई है जो घ्लीक sim अधित अधि व्होगी तो यो वाली पॉइंट बंगे एक लाइन बंगी जो तिक्षी है शार्प है जा उन्हों चीज़ाजिगा देज़ चिर्फ एन नहीं फार्का व्हेब ते चीज़ाज देवेच चीज़े लाजे सिर्फ कट नहीं करदा कि कटिंग वास्ते कामरी हो दा सिर्फ एहे पैनिटेड करदा मतलोग मिटेरियल दे विच खोगदा दा ते जिन्नी अपपा तुसी उपरों ड्रिली मशीन नू दाबरेयों निचे नू ड्रिल होल कारन वास्ते ओदा कर 60-70% येडि फोर्सा वो सिर्फ चीजलाज užते लागरी हों दिया जडितो सि अपपोरों ड्रिली मशीन नू एंडल दो नेचे नू प्रेस कारदे हों ओदी 60-70% येडि फोर्सा हो चीजलाज दे कले चीजलाज दे पर लागरी होंदिया तिया रिख़्ा जावे एक सब्सक्राइबी कामेडी कर्दा सिरु पनिटेरदा काम कर्दा मतल्बों छुपबन दा काम कर्दा उस्तवाज़ए ए बले पाट ने इनने भी ली नों हील कहने या ऐ पाट पाट जो इनननों हील कहने या हील तो बाद अपना खाल कर देयां पॉइंट एंगल दे कि जान तोसी कैसा देय। कटिंग एंगल ये दो लिप नु मिलाके बांदा जिड़ा एंगल दो लिप्स दवारा बंदा है उसनू पॉइंट एंगल के देयां एक एक लेप पार है, एक एक लेप पार है दुन्नानों मलाके जो एंगल बांदा उसनों पॉइंट एंगल कहाँ देहाँ इसदी वैल्यू आम तौरते एक सो ठारा डिगरी हुंदी है नर्म ताक्तू बास्ते पॉइंट एंगल दी मत्रा जड़ी है गिया हो इस दी वैल्यू आगी ओ जड़ा हुंदी है जी में अथे लेखियागा, hard and tough material बास थे, 130 degree तक भी यह लेएंदा, पर आमता और तेड़ी इस थी value आगी, वो 118 degree हुंदी है, पेपर बेच भी यही ज्यादा question होदा है, बी डिलिंग मशीन दा, sorry, डिलिंग, डिलिबेट दा point angle किन्य degree हुंदा है, वो हुंदा है, 118 degree, तो बाद क्याल करिए, clearance angle दी, lip clearance दी, तो आम दे हो यह थे, side, तो थोड़ा drill node कमायागा, ठीक है, एक straight line जा रही है, आप होरिवंटल लाइन है, बिल्कुल होरिवंटल है, ठीक है, तो एक के थोड़ा angle बन रहे है, जेड़ा इन विचकार हो एंगल बनुगा, ओकी होगा, lip clearance angle, जार lip relief angle भी कहा है, इस दा कम drill node बिनार कावट, जौविच इंटर कर देना होंदा है, lip clearance दा कम की होंदा, drill node बिनार कावट, जौविच इंटर कर देना, आम तारते हे 12 डिगरी रखा जानदा है, आम तारते 12 डिगरी होंदा है, जेकर lip clearance angle जादा रख दे हां, ता लिप दे टुटन दी, गुझाश भी वज जानदी है, इस angle नो cut तो cut रखा जानदा है, ता जो edge नो मजबूती ही मेल सके, जेकर इंगल ज्यादा रख देना, ता तुटन दार आपने drill बेटा कमजोर हो जानदा, ते तुटन दार आर बाद जानदा, इसलिए आमतार ते lip angle याड़ा हो, 8 तो 4 डिगरी होंदा है, पर आमतार ते 12 डिगरी ही रखे जानदा है, एक मैं इस तो बाद एक और वीडियो बामागा, जिस विच सुनूं, लग-लग material दे, लग-लग wide angle, ते लग-लग lip clearance angle लिखे जानदे, ये थोड़ा lip clearance angle सीगा, लिप clearance angle दो, अगे चाल दें आपा, तोड़ा, cutting edge angle, cutting edge angle की है, जो cutting lip, ते cutting edge दे विचकार वांदा, तो नो मैं पहला में देसा जिए cutting edge होंदा है, जो sharp edge है, ठीक है, ये web thickness है, web thickness देखो काट भी साथी है, अगर इत्तों मैंनो एत्ता एमें गोड तरीके ना grind करना, एत्तों गोड तरीके ना grind करना, ता देखो सिर्फ एनना कराया जुगा, तक cutting edge भी एनना कराया गया, तो ये web thickness देखने से भी आडियो हो, काट गी, तक chisel edge angle की हो गया, cutting lip, ते chisel edge दे विचकार, जो angle बांदा, उन्हों अपन, chisel edge angle की हो गया,